हेलो एवरीवन, आज मैं आपको एक अलग प्रोजेक्ट के बारे में दिखाऊंगी, जो सब्जेक्ट है उसका हिंदी। सबसे पहले उसके फ्रंट पेज की बात करूं तो एक वाइट पेज के ऊपर ब्लैक कवर पेपर लगा दिया है, उसके ऊपर ब्राउन कलर की ये स्टिक लगा दी है, एक ब्लैक पट्टी, एक ब्राउन पट्टी। पूरा ये ब्लैक पेपर नहीं लगाया है, ये इतना वेस्ट नहीं किया है मैंने। ये ब्लैक पट्टी की लगाई है और ब्राउन पट्टी लगाई है। जिसमें प्रोजेक्ट का मेन टॉपिक है कबीर दास जी के ऊपर। सबसे पहले उसकी प्रेजेंटेशन की बात करूं तो ये मैंने कबीर दास जी ब्लैक पेपर है इसलिए वाइट पेन से लिखा है। एक कवर जैसा बना दिया है, उसके ऊपर लीफ का यूट्यूब में उसके वीडियोस अवेलेबल है। लीफ के ऊपर इसके ऊपर ब्लू कलर कर दिया है ताकि बहुत ही खूबसूरत लगे। ये कवर बना के इसमें सारे की सारी डिटेल्स डाल दी है। जो कवर था उसमें मैंने ये सारे अलग-अलग पेजेस बना के इसमें डाल दिए हैं, अलग-अलग कलर का यूज़ करके किया है। आपको पहले ये मैं बता दूं कि ये पट्टी कैसे बनाई। सबसे पहले इस जगहों पे सेलो टेप लगा के यहाँ पे कलर कर दिया ताकि बिल्कुल अलग-अलग पट्टी जैसा हो जाए। और उस पट्टी के नीचे जो वाइट कलर होगा वहाँ पे सेलो टेप निकाल दी और बाद में वहाँ पे लिख दिया। अब जब आप सेलो टेप निकाल रहे हो तो बहुत ध्यान से निकालना पड़ेगा ताकि वो फट न जाए, इसलिए एक अच्छा पेपर यूज़ करना है जो जाड़ा हो। और ये सारी डिटेल्स मैंने लिखी थी। हम जब भी कबीर जी का नाम याद करते हैं तो उनके दोहे बहुत प्रसिद्ध हैं, इसलिए मैंने नेक्स्ट पेज उन कबीर जी का फ़ोटो के साथ लगाया और उनमें से उनके जो प्रसिद्ध दोहे हैं वो लिखा और ये लीफ भी मैंने वही तरीके से बनाया है। तो ये पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट हुआ। Thank you, stay tune.
Hello everyone, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.